हेलो बच्चों, आज हम लोग englishbalbharti std1st unit 4 का lesson number 2 Sunny and Mini इसको स्टडी करेंगे। Unit 4 lesson 2 Sunny and Mini. Listen carefully, ध्यान से सुनिए। It was Sunday morning, तो संडे की सुबह थी, मॉर्निंग सुबह। Sunny was in his bed, Sunny कहाँ था? अपने बेड में था, यानी सो रहा था, क्योंकि संडे सुबह थी, संडे को तो स्कूल रहती नहीं है, इसलिए Sunny देर तक सो रहा था। Get up Sunny, brush your teeth, said his mother. Get up Sunny यानी Sunny उठ जाओ, ब्रश योर टीथ अपने दांत घस लो। किसने कहा? सेड हिज मदर, Sunny की मम्मी ने कहा। Hi Sunny, you are still lying in bed. अभी कौन आया? ये इसकी बिल्ली आ गई, इसका नाम क्या है? Mini. तो इसने क्या कहा? Hi Sunny, you are still lying in bed, तुम अभी तक पलंग पे लेटे हुए हो। गेट अप, उठ जाओ, सेड Mini, Mini ने कहा। हाय Mini, लेट्स प्ले। तो अब Sunny ने क्या कहा? हाय Mini, चलो खेलते हैं। प्ले यानी खेलना। But you look so dirty, I am clean. तो अब Mini ने क्या कहा? तुम तो बहुत ही गंदे दिख रहे हो। You look so dirty, dirty यानी गंदे। I am clean, clean यानी साफ। मैं तो देखो कितना साफ हूँ और तुम तो अभी उठ, उठे हो, ना तुमने नहाया है ना दांत घसा है, तुम गंदे हो। So what, let's play Mini. तो Sunny ने क्या कहा? तो क्या हुआ, चलो खेलते हैं Mini. Come on Sunny, look yourself in the mirror. Mini ने क्या कहा? अरे नहीं Sunny, अपने आप को आईने में देखो, मिरर आईना। ओके I will, Sunny ने कहा ठीक है मैं आईने में देखता हूँ अपने आप को। अब यहाँ पर देखो Sunny अपने आप को आईने में देख रहा है, Mini उसको बता रही है। योर टीथ आर येलो, तुम्हारे दांत देखो पूरे पीले हैं। योर माउथ इज स्टिकी, तुम्हारा मुंह एकदम चिटचिटका है, यानी उठा था वो सोकर। योर हेयर आर मेसी, तुम्हारे बाल सब बिखरे हुए हैं। तो अब इसने जब आईने में देखा तो इसको भी समझ में आया, yes I am looking very ugly. हाँ बात तो सही है, मैं तो बहुत ही बुरा दिख रहा हूँ। अगली बहुत ही बुरा, बहुत ही गंदा। आई लाइक क्लीन फ्रेंड्स. तो Mini ने क्या कहा? मुझे तो बहुत ही साफ सुथरे दोस्त ही पसंद है। Clean yourself and let's go to play. तुम अपने आप को साफ कर लो, उसके बाद हम खेलने जाएंगे।
Yes I will be right back. अब Sunny के समझ में आ गया। उसने क्या कहा? यस, हाँ, I will be right back, मैं अभी वापस आता हूँ। तो फिर Sunny ने जाके क्या क्या किया, देखो ये फ़ोटो दिख रहे हैं। पहले फ़ोटो में ब्रश कर रहा है, दूसरे फ़ोटो में नहा रहा है, तीसरे फ़ोटो में कपड़े पहन रहा है और चौथे फ़ोटो में अपने बाल बना रहा है। तो फिर अभी Sunny क्या हो गया, एकदम साफ हो गया। Wow Sunny, you are looking neat and tidy, let's play. तो अब Mini ने क्या कहा, अरे वाह Sunny, तुम तो आप बहुत ही नीट यानी बहुत ही अच्छे और टाइडी, बहुत ही साफ़ सुथरे लग रहे हो। Let's play, चलो अब खेलते हैं। Thank you Mini, let's play and enjoy Sunday. तो अब Sunny ने क्या कहा, thank you Mini, चलो खेलते हैं और संडे को एंजॉय करते हैं। Mini and Sunny are playing with each other. अब Mini और Sunny आपस में खेल रहे हैं। तो इससे क्या समझ में आया बच्चों हमको, सुबह सुबह उठते ही साथ हमको क्या करना चाहिए, नहाना चाहिए, ब्रश करना चाहिए, साफ़ होकर उसके बाद ही कोई भी काम शुरू करना चाहिए। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई बात। अभी यहाँ पर क्या दिया है, second, complete the following sentences. अब यहाँ पे पिक्चर्स दिया हुआ है Sunny का, तो Sunny क्या क्या कर रहा है वो हमको सेंटेंस कंप्लीट करना है। तो चलो पहला पिक्चर देखते हैं। इसमें क्या है, Sunny अपने सर के तरफ हाथ रखा है और उसके हाथ में कंघी है। तो Sunny क्या कर रहा है, इसका मतलब अपने बाल बना रहा है। तो उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, कोम्बिंग हिज हेयर। तो क्या लिखेंगे नीचे, Sunny is combing his hair. अब दूसरा पिक्चर में देखो, ये Sunny चल रहा है और उसने स्कूल बैग भी लिया हुआ है। तो इसका मतलब Sunny कहाँ जा रहा है, Sunny स्कूल जा रहा है। तो उसको इंग्लिश में कैसे लिखेंगे, Sunny is going to school. अभी थर्ड में ये देखो, ये क्या कर रहा है, नहा रहा है, सब साबुन दिख रहा है ना, फेस दिख रहा है, तो Sunny नहा रहा है। तो इसको कैसे लिखेंगे इंग्लिश में, Sunny is taking a bath. अभी चौथे में देखो, वो दांत घस रहा है Sunny, तो इसको कैसे लिखेंगे इंग्लिश में, Sunny is brushing his teeth. और लास्ट पिक्चर में क्या दिख रहा है, Sunny कपड़े पहन रहा है, तो इसको कैसे लिखेंगे इंग्लिश में, Sunny is wearing clothes. तो इस तरीके से हमको ये सेंटेंसेस कंप्लीट करना है। तो अच्छे से आप लोग अपने बुक्स में ये सब लिख लो बच्चों, इस लेसन को भी अच्छे से रीड कर लो। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।